Good morning to all of you. As you know about me, this is Farhana Khan before of you and I am a part of New Horizon Public School as a Hindi teacher. So today I want to talk about class fifth. Class fifth आप लोगों का हिंदी व्याकरण में टॉपिक है संज्ञा तथा सर्वनाम की परिभाषा। स्टूडेंट्स हम इसमें संज्ञा तथा सर्वनाम की परिभाषा पढ़ेंगे और समझेंगे कि संज्ञा और सर्वनाम होते क्या हैं। चलिए स्टार्ट करते हैं। देखिए संज्ञा किसी व्यक्ति, वस्तु या स्थान के नाम को संज्ञा कहते हैं। व्यक्ति यानी किसी का भी नाम, मेरा हो सकता है, आपका हो सकता है या किसी भी, किसी का भी नाम। फॉर एग्जाम्पल राम, श्याम, सीता, ये किसमें आएँगे? व्यक्ति में। वस्तु, कोई भी वस्तु ले लीजिए आप, चौक ले लीजिए, टेबल ले लीजिए, मेज ले लीजिए, वस्तु क्या होती है ये? वस्तु या स्थान। स्थान में किसी भी जगह या शहर, जैसे आगरा, दिल्ली, ये काय में आएँगे? स्थान में, के नाम को संज्ञा कहते हैं। किसी व्यक्ति, वस्तु या स्थान के नाम को संज्ञा कहते हैं। जैसे मैंने एग्जाम्पल रख रखे हैं, राम, किताब, अमरोहा। राम क्या है? व्यक्ति है। इसमें हम किसी का भी नाम लिख सकते हैं, आप लोग अपना भी नाम लिख सकते हैं, अपने पेरेंट्स का भी नाम लिख सकते हैं, मेरा भी नाम लिख सकते हैं, ठीक है। वस्तु, वस्तु में मैंने किताब लिखी है, आप लोग कुछ भी लिख सकते हैं, मेज, टेब, मेज, बुक या चौक, कुछ भी लिख सकते हैं आप। वस्तु या स्थान, मैंने अमरोहा लिखा है, आप लोग किसी भी स्थान या शहर का नाम लिख सकते हैं आदि, यानी इसके आगे और भी बहुत सी चीजें हम यूज कर सकते हैं। तो स्टूडेंट्स ये थी हमारी संज्ञा की परिभाषा। किसी व्यक्ति, वस्तु या स्थान के नाम को संज्ञा कहते हैं, जैसे राम, किताब, अमरोहा आदि। अब हम पढ़ेंगे सर्वनाम की परिभाषा। सो स्टार्ट करते हैं हम सर्वनाम। संज्ञा के स्थान पर बोले जाने वाले शब्द सर्वनाम कहलाते हैं। स्टूडेंट्स उदाहरण के लिए जैसे मैं बात करूं, राम एक बहुत अच्छा लड़का है, राम कक्षा सात में पढ़ता है, या राम के स्कूल में कार्यक्रम है, तो हर बार मैं एक शब्द को उच्चारित यानी बोलती रहूंगी तो तो
बार बार मैं संज्ञा का प्रयोग करती रहूँगी तो ये अच्छा नहीं दिखता। तो इसके लिए हम ऐसे शब्द प्रयोग करेंगे जो संज्ञा को ही बताते हैं, जैसे कि राम एक अच्छा लड़का है, वह कक्षा सात में पढ़ता है। तो संज्ञा के नामों की जगह हम कुछ ऐसे शब्द प्रयोग कर, प्रयोग करेंगे जैसे वह, उसके, मैं, हम। ये जो सभी शब्द का प्रयोग किया जाता है वह सर्वनाम कहलाते हैं, जैसे मैं, तुम, वह आदि। आया स्टूडेंट समझ में आप लोगों के? संज्ञा के स्थान पर बोले जाने वाले शब्द सर्वनाम कहलाते हैं, जैसे मैं, तुम, वह आदि। तो ये थी हमारी सर्वनाम की परिभाषा। आई होप आप लोगों के संज्ञा और सर्वनाम समझ में आया हो। आप लोगों को ये अपनी नोटबुक में नोट डाउन करना है और आप लोगों का होमवर्क है, आप लोगों को संज्ञा की डेफिनेशन यानी परिभाषा लर्न करनी है। Thank you.